कि ममस्कार दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज हम बात करने जा रहे हैं कि एज भी पंप के बारे में हैं आज इस पंप की हम इंबॉक्सिंग करेंगे यह आपका हाफ-HP का पंप एक्वा सीरीज है जिसका मॉडल स्मार्टी सेकिंड है सेल प्राइमिंग पंप है इसकी अंबॉक्सिंग करेंगे हम इसकी पूरी यह इसका टोल फ्री नंबर दिया हुआ है जिसे हम पंप के बारे में कुछ जानकारी दारेट कंपनी से भी ले सकत सकते हैं यो मंडे टू संडे सुबा आट वजे से रात आट वे तक कभी भी कॉल कर सकते हैं तो आएए पंप को थोड़ा देखते हैं यह कंपनी की काफी बड़ी रेंज है यह संबर्सीवल पंप ओपन वल्फ पंप संबर्सीवल बूश्टर पंप सेंटर फ्यूगल पंप मॉनो ब्लोक पंप सभी पंप यह बनाती है इस पंप में हम देखेंगे इसका थोड़ा डिटेल तो यह एक रिजनरेटिव सेल्फ पैमिंग पंप है जिसका मॉडल एक्वा स्मार्टी सेकेंड है क्लोवार्ट इसका 0.37 है आप हैस्पी का पंप है बात की जाए इसके वेट की तो यह फाइब केजी 740 ग्राम इसका पंप साइज इसका जो डिलेवरी है इसका सक्षन है वन वाई बन की है इस काटून में सिंगल पीस इसकी कॉंटिटिटी है इस पंप में आपका मैनुफेक्ट्रिंग जो डेट है वो अप्रेल थाउजंड तईस की है नीचे दिया हुआ है इसका सीरियल नंबर केस्बी पं इसस साइट पर जाकर पर इसकी और वी इनफोरमेशन ले सकते हैं पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं तोल फ्री नंबर यहां दिया हुआ है इस कंपनी के बारे में हम कुछ इनफोरमेशन ले सकते हैं इमेल भी कर सकते हैं जो की कस्टूमर क्एश बिंडिया.Customer सब्सक्राइब कर सकते हैं कोई जानकारी अपने अगर पूरा और चाहते हैं तो आई ये इस वीडियो को आगे बलाते हैं और इस फंप के हम अन्बोक्सिंग करते हैं अन्बोक्सिंग में सबसे पहले ये इसका एक मैनुवल दिया हुआ है इस कंपनी इस प्रोड़क के बारे में इंफॉर्मेशन इसमें सब कुछ इसकी जानकारी दी वही है इसका पानी कहां से उठाना चाहिए कहां पहकना चाहिए जो आपकी यूज़ है इसको कैसे करना चाहिए इस बुक में काफी इसमें दिया हुआ है तो हम देखेंगे इसका प्रोड़क्ट मेंटिनेंस इसका कैसे इसका आपन चलाना चाहिए सब इस चीज की जानकरी इस बुक में दी गई है इस प्रोड़क का पूरा टेक्निकल स्पेसिपेकेशन इसमें दिया गया हुआ है तो आगे हम बढ़ते हैं इस पंप को देखते हैं तो यह मॉडल है आपका केस्वी पंप का एक्क्वाइसमार्टी हाफ एच्पी का इस पंप में सबसे वेले दिया हुआ है कि इसको खाली नहीं चलाना चाहिए डू नॉट रन पंप ड्राइव आगे देखेंगे हम इसका जो मॉडल दिया हुआ हाफ एच्पी का पंप एक्क्वाइसमार्टी सेगेंड हाफ एच्पी का पंप है 0.37 एसका क्लोवाट है एड इसका 12 मीटर है डिस्चार्ड इसका 1350 लीटर प्रतिघंटा है और काफी कुछ पूरा इसमें जानकारी दी हुई है यह केस्बी लिमिटेड सिन्नर नाशिक यह इसका पूरा बताया गया है आगे इस मॉडल को देखेंगे हम इसमें T.A.O.P लगा हुआ है जैसे इसका मतलब मोटर गरम हो गई हो चलते चलते गरम हो गई हो यह हीट हो रही है तो यह थर्मोस्टेड इसको बंद कर देगा जिससे कि आपका पंप फुकने से बचेगा पूरी जानकारी दियती है यह इसका सक्षन दिया हुआ है खीचने का है वन इन चीज का फैकने का है मतलब आपका सक्षन और डिलेवरी दौनों वन वाई बन है आगे हम अपने यूज के असाब से इसको चेंज कर सकते हैं जो आपकी फिटिंग हो जो आपका परपस हो बैस पे जो आप चाहें वह कर सकते हैं आई इसको हम इस पंप क इस वीडियो को आगे ले चलते हैं इस फ़म को हमने इस तरीके से सेट कर लिया है इसमें हमने लकड़ी का स्टेंड लगाया हुआ है जो एक जगे से दूसरे जगे तक ले जाने के लिए साहता करता है। इस pump में हमने 2 1-5 City खीचने का और 2 2 फेकने का नोजल कज दिया है जो section 1-2 इंची करेगा और 1-5 फGold क्योंकि जहां customer की line है, वो 10 engl किया है और उसको ऊपर अपनी ठंकी पर ले जाना है वो भी उसका 2 engl size का दिया हुआ है इस पम्प को हमने इस तरीके से पूरा फिट कर लिया है अब हम इस पम्प को पानी के साथ टेस्ट करेंगे कि ये पानी इसका प्रेसर किस तहरीके से आ रहा है और कितना पानी ये देगा ये देखें पम्प को हमने पूरा अच्छे से सिट किया हुआ है ये इसका फैन कवर है यह पंप है, चलिए पानी इसका चेक करते हैं, यह हम देखेंगे पानी इसका डिस्चार्ज और प्रैसर का कैसा आ रहा है, हाफ इंची इसका खीचने का आप इंची इसका पैकने का हमने लगाया हुआ है, यह इसका प्रैसर के साथ यह पानी दे रहा है, यह आपका हाफ एच्पी का एक्वाइस स्माटी मोटल है, यह देखेंगे में इसका पानी का प्रेशर है बहतरीन प्रेशर है कि पानी का पी अच्छा आ रहा है तो इस पूरा इस वीडियो में बताया गया है इसको कैसे सेट करना है कैसे चलाना है वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें सब्क्राइब करें थेंक यू